ऑल ऑफ यू आज हम बात करते हैं राज्यपाल की शक्तियाँ और उसके कार्य। संविधान के द्वारा राज्यपाल को पर्याप्त और व्यापक शक्तियाँ प्रदान की गई हैं। राज्य की में राज्यपाल की वही स्थिति है जो केंद्र में राष्ट्रपति, मतलब जो केंद्र सरकार में राष्ट्रपति की जो पोजीशन है वही पोजीशन गवर्नर यानी कि राज्यपाल की है। कहाँ पर? राज्य में। अतः दोनों की शक्तियों में कुछ क्षेत्रों को छोड़कर बहुत कुछ समानता है। दुर्गादास बसु के शब्दों में थोड़े में राज्यपाल की शक्तियाँ राष्ट्रपति के समान हैं, सिर्फ कूटनीतिक, सैनिक और संकटकालीन अधिकारों को छोड़कर। मतलब राष्ट्रपति और राज्यपाल की लगभग सारी शक्तियाँ समान हैं। अगर कूटनीतिक, सैनिक और संकटकालीन अधिकार को छोड़ दें तो दोनों में समान है। राज्यपाल की शक्तियों का अध्ययन अग्रलिखित रूपों में किया जा सकता है। कार्यपालिका शक्ति, हम इसको पॉइंट वाइज पढ़ेंगे। राज्यपाल की कार्यपालिका शक्ति, राज्य की कार्यपालिका की शक्तियाँ राज्यपाल में निहित हैं, जिनका प्रयोग वह स्वयं तथा अधीनस्थ पदाधिकारियों द्वारा करता है। मतलब राज्य की जो कार्यपालिका जो है उसका वैधानिक प्रमुख जो है वो राज्यपाल होता है। तो राज्यपाल खुद और अपने जो अधीनस्थ पदाधिकारी है उनकी मदद से उसका प्रयोग करता है। वह मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है। टिक लगाना है किन किन व्यक्तियों को वो नियुक्त करता है। तो राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है तथा उसके परामर्श पे अन्य मंत्रियों की भी नियुक्ति करता है। वह अधिवक्ता, अधिवक्ता यानी कि जो सरकार को जो कानूनी सलाह देता है वो अधिवक्ता। अधिवक्ता और राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य की नियुक्ति करते हैं। राज्य लोक सेवा आयोग हर राज्य में होता है, जैसे राजस्थान में है जिसको हम शॉर्ट में आरपीएससी कहते हैं। उस तरह से हर राज्य में एक लोक सेवा आयोग होता है। तो उसकी जो अध्यक्ष और उसके सदस्य की नियुक्ति भी कौन करता है? राज्यपाल। तो राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है, मुख्यमंत्री की सिफारिश या उसकी सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, राज्यपाल अधिवक्ता की नियुक्ति करता है और उसके साथ साथ में जो लोक सेवा आयोग जो है, राज्य लोक सेवा आयोग, उसके अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति संबंधित राज्य के राज्यपाल से परामर्श लेता है। वैसे तो किसी राज्य में या किसी उच्च न्यायालय में जज को नियुक्त करते वक्त, यानी कि उसके जो न्यायाधीश है उसको नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। लेकिन उस राज्य से संबंधित राज्यपाल से उससे परामर्श लेता है। राज्यपाल की कार्यपालिका शक्तियां राज्य सूची में उल्लेखित विषयों तक विस्तृत है। समवर्ती सूची के विषयों पर राष्ट्रपति की स्वीकृति से वह अपने अधिकार का प्रयोग करता है। जैसे हमने पढ़ा था कि कानून निर्माण बनाने के तीन तीन तरह की सूचियां हैं। केंद्र सूची यानी कि जिसको हम संघ सूची कहते हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो राज्य सूची के अंदर जो विषय है उसके ऊपर तो राज्यपाल का पूरा अधिकार है, लेकिन अगर समवर्ती सूची के अंदर जो विषय है उसके ऊपर किसी तरह का कानून का निर्माण करना है तो उस कंडीशन में वो राष्ट्रपति से सलाह मशवरा करता है।
राज्य सरकार के कार्य के संबंध में वह नियमों का निर्माण करता है, वह मंत्रियों के बीच कार्यों का विभाजन करता है, उसे मुख्यमंत्री से शासन से संबंधित सभी विषयों के संबंध में सूचना प्राप्त करने का अधिकार है। मतलब राज्यपाल के पास में अधिकार है कि वो मुख्यमंत्री से उससे काम से रिलेटेड किसी भी तरह की कोई सूचना मांग सकता है। वह मुख्यमंत्री को किसी मंत्री के व्यक्तिगत निर्णय को संपूर्ण मंत्रिमंडल के सम्मुख विचार के लिए रखने को कह सकते हैं। राज्यपाल मंत्रिपरिषद के सदस्यों को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाता है। यह इंपॉर्टेंट लाइन है, टिक लगाना है। जो मंत्रिपरिषद के जो सदस्य होते हैं उनको पद और गोपनीयता की शपथ कौन दिलाते हैं? राज्यपाल। उनके त्याग पत्र स्वीकार करते हैं, उन्हें मुख्यमंत्री सहित पद विमुक्त भी करता है। अगर मंत्रिमंडल के जो सदस्य अपना त्याग पत्र देना चाहे तो वो किसके नाम देंगे? राज्यपाल के नाम। अगर विधानसभा में उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो अविश्वास प्रस्ताव पारित होने की कंडीशन में वह मुख्यमंत्री और समस्त जो मंत्री हैं उनको भी उनके पद से वो हटा सकता है। विधायी शक्तियाँ। राज्यपाल राज्य की व्यवस्थापिका का एक अविभाज्य अंग है और विधायी क्षेत्र में उसे महत्वपूर्ण शक्तियाँ प्राप्त है। वह व्यवस्थापिका का अधिवेशन बुलाता है तथा स्थगित करता है और व्यवस्थापिका के निम्न सदन विधानसभा को भंग कर सकता है। मतलब जब जब विधानसभा का सत्र बुलाया जाता है तो उस विधानसभा का सत्र कौन बुलाता है? राज्यपाल। उसकी बैठक को कौन बुलाता है? राज्यपाल। उसकी बैठक को स्थगित कौन करता है? राज्यपाल। और विधानसभा को भंग कौन करता है? तो भी राज्यपाल। आम चुनाव के बाद विधानमंडल की पहली बैठक को संबोधित करता है और उसके बाद भी वह विधानमंडल को संदेश भेज सकता है। राज्य विधानसभा द्वारा पारित विधेयक पर राज्यपाल की स्वीकृति आवश्यक है। मतलब राज्य सरकार ने राज्य सूची के अंदर जो विषय है उसके ऊपर किसी तरह का कोई कानून बनाया है तो उसके लिए राज्यपाल की स्वीकृति लेना आवश्यक है। वह विधेयक को अस्वीकृत कर सकता है या उसे पुनर्विचार के लिए विधानसभा, विधानमंडल को लौटा सकता है। मतलब उसके पास जो विधानमंडल ने जो विधेयक भेजा है वो उसको अस्वीकृत कर सकते हैं, उसको पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। यदि विधानमंडल दूसरी बार विधेयक पारित कर देता है तो राज्यपाल को स्वीकृति देनी होगी। अगर दूसरी बार उसके पास में वो विधेयक वापस आता है तो उस टाइम राज्यपाल को उसके ऊपर अपने साइन करने होते हैं। जैसे राज्य में जो कानून बनते हैं वो कैसे बनते हैं? जैसे राज्य विधानमंडल द्वारा, यानी कि विधानसभा और विधान परिषद। अगर दोनों हैं तो दोनों, और एक ही है तो फिर दोनों की बात नहीं होगी। तो जब दोनों के द्वारा कोई बिल पास किया जाता है तो उसको राज्यपाल के पास भेजा जाता है। राज्यपाल चाहे तो उसको पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। जब दूसरी बार विधानमंडल उसको वापस भेजता है तो राज्यपाल को उसको साइन करने ही होते हैं। अब जब राज्यपाल उसके ऊपर साइन करता है तो जो विधेयक जो है वो कानून बन जाता है, बिल जो है वो पास समझा जाता है। कुछ विधेयकों को वो राष्ट्रपति के विचार के लिए रक्षित रख सकता है। यदि राज्य के विधानमंडल का अधिवेशन न हो रहा हो तो राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको टिक लगाना। मान लीजिए कि किसी राज्य में विधानमंडल का अधिवेशन नहीं चल रहा है तो उस कंडीशन में राज्यपाल के पास में वो अधिकार है कि वह अध्यादेश जारी कर सकता है। अध्यादेश को राज्य विधानमंडल द्वारा पारित अधिनियमों के समान ही मान्यता प्राप्त होगी। मतलब उस अध्यादेश में उतनी ही शक्ति होगी जितना उस राज्य के विधानमंडल के द्वारा कोई कानून बनाया जाता है। यह अध्यादेश विधानमंडल की बैठक आरंभ होने के छह सप्ताह के बाद तक लागू रहता है। यदि छह सप्ताह पूर्व विधानमंडल इस अध्यादेश को अस्वीकृत कर दे तो उस अध्यादेश को उसी समय समाप्त समझा जाएगा। मतलब उसकी वैलिडिटी छह सप्ताह की है। अगर छह सप्ताह के बीच में विधानमंडल उस अध्यादेश को अस्वीकृत कर दे तो फिर वह समाप्त हो जाएगा। कुछ विषयों के अंतर्गत संबंध में अध्यादेश जारी करने से पूर्व राज्यपाल को राष्ट्रपति की स्वीकृति प्राप्त करनी होती है। अब अगला जो है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको टिक लगाते जाना है। राज्यपाल विधान परिषद के एक बटा छह सदस्यों को ऐसे लोगों में से नामजद करता है जिन्हें साहित्य, कला, विज्ञान, सहकारिता, आंदोलन तथा समाज के सेवा क्षेत्र में विशेष तथा व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त हो। मतलब विधान परिषद में जो सदस्य होते हैं उसमें से एक बटा छह सदस्य राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। अब वो सदस्य कौन से होंगे? ऐसे सदस्य जो कला के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, सहकारिता आंदोलन के क्षेत्र में या समाज सेवा के क्षेत्र में उत्कृष्ट ज्ञान रखते हो, ऐसे लोगों को राष्ट्रपति के द्वारा नामित किया जाता है, मनोनीत किया जाता है। कितने? विधान परिषद के जो सदस्य हैं उसका एक बटा छह। उसके साथ ही अगर उसको लगे कि विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय को उचित प्रतिनिधित्व प्राप्त नहीं हुआ है तो वहाँ पर भी वो एक सदस्य को मनोनीत कर सकता है। जिस तरह से राष्ट्रपति लोकसभा और राज्यसभा में सदस्यों को मनोनीत करता है, उसी तरह से राज्यपाल विधानसभा और विधान परिषद में सदस्यों को मनोनीत करता है। विधानसभा में कितने? विधानसभा में सिर्फ़ एक ही सदस्य मनोनीत कर सकता है, वो है आंग्ल भारतीय। और विधान परिषद में जो सदस्य संख्या उसका एक बटा छह सदस्य राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं।